नमस्कार, मैं हूं आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका महारो राजस्थान में। रुक करेंगे राजस्थान की तमाम खबरों की तरफ। राजस्थान के उदयपुर में एक सड़क के भूमि पूजन को लेकर विवाद हो गया और उदयपुर के अलसीगढ़ में नालफाला सड़क का श्रेय लेने के लिए कांग्रेस और बीजेपी में टकरार हो गई। और बीजेपी का कहना है कि ग्राम पंचायत अलसीगढ़ में सन 2014 में अलसीगढ़ से नालफाला सड़क केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री सड़क योजना में स्वीकृति हुई थी और 2014 में इस सड़क का भूमि पूजन और शिलान्यास हुआ था। और यह शिलान्यास उदयपुर सांसद अर्जुन लाल मीणा और ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीणा ने किया था। और बीजेपी ने कहा कि अब सात साल बाद इसका काम 6 दिसंबर को दोबारा शुरू हुआ, जिसे लेकर 7 दिसंबर को पूर्व विधायक सज्जन कटारा और उनके कार्यकर्ताओं के साथ दोबारा इसका भूमि पूजन कर दिया गया और साथ ही उनके कार्यकर्ताओं ने शिलान्यास का पत्थर तोड़कर पास में पुलिया के नीचे फेंक दिया और इसे लेकर स्थानीय सरपंच और ग्रामीणों ने विरोध भी जताया। और बीजेपी के उदयपुर ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीणा ने इसे लेकर उदयपुर एसपी से मुलाकात भी की और उन्हें कानूनी कार्रवाई के लिए ज्ञापन सौंपा। और ग्राम पंचायत से जुड़ी कई नेता कार्यकर्ताओं इस मसले के चलते उदयपुर कलेक्टर पहुंचे और वहीं नेताओं ने कहा कि ये सरासर गलत तरीका है और ऐसा करने वालों के खिलाफ उचित कार्रवाई होनी चाहिए। और इस दौरान फूल सिंह मीणा के साथ साथ गिरवा के पूर्व प्रधान तखत सिंह शेखावत, बीजेपी नंदेश्वर मंडल अध्यक्ष दिनेश धाई और सरपंच पुष्कर लाल सहित कई लोग मौजूद रहे। राजस्थान में पिछले 24 घंटे में कोरोना के कुल 9,488 नए केस मिले, जो इस लहर में सबसे ज्यादा हैं। और मंगलवार को राजस्थान में अड़सठ हजार चार सौ बाईस लोगों की टेस्टिंग की गई और राज्य में संक्रमण की दर चौदह फीसदी के करीब रही। और वहीं जिलेवार स्थित देखें तो 33 में से 15 जिलों में पॉजिटिविटी रेट 10 फीसदी से ऊपर रही और सबसे ज्यादा संक्रमण दर बीकानेर में उनतीस दशमलव पचास फीसदी दर्ज हुई है। और इसके अलावा जयपुर में 23, बाड़मेर में 20, भरतपुर में बीस दशमलव चौवन, पाली में उन्नीस दशमलव बारह, चित्तौड़गढ़ में अठारह दशमलव अठारह, अलवर में सत्रह दशमलव चौहत्तर और सीकर में पंद्रह दशमलव सत्तर फीसदी पॉजिटिविटी रेट दर्ज हुई। और इन जिलों के अलावा कोटा, भीलवाड़ा, जोधपुर, उदयपुर, सवाई माधोपुर, अजमेर और राजसमंद ऐसे जिले हैं जहां बुधवार को पॉजिटिविटी रेट 10 फीसदी से 15 फीसदी के बीच रही।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण मरीजों का ग्राफ बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है और राज्य में 14 मार्च के बाद से जब डेल्टा वेरिएंट से दूसरी लहर आई थी, तब कोरोना के इकतालीस हजार मरीज सामने मिले थे। और आपको बता दें कि इकतालीस हजार मरीज सिर्फ 27 दिन में मिले थे, लेकिन इस तीसरी लहर में ओमिक्रॉन के कारण यह संख्या महज 12 दिन में ही आ गई है। और दूसरी लहर में इतने केस मिलने के दौरान 136 मरीजों की जान भी जा चुकी थी। लेकिन इस बार राहत की बात यह है कि इतने केस में अब 17 मरीजों की ही मौत हुई है। और वहीं विशेषज्ञों के मुताबिक तीसरी लहर में दूसरी लहर की तुलना में अस्पतालों में एडमिशन होने वाले संक्रमितों की संख्या बहुत कम है और इसके पीछे बड़ा कारण प्रदेश में डेवलप हुई हर्ड इम्यूनिटी भी है। वहीं राजस्थान के अलवर में महज 14 साल की लड़की से गैंगरेप की घटना ने राजस्थान को झकझोर दिया और पीड़ित बोल नहीं पाती और सुनने में भी दिक्कत है। फिलहाल जयपुर में उसका अभी इलाज जारी है और बुधवार को ऑपरेशन के बाद मंत्री और अफसर उससे मिलने पहुंचे, लेकिन हालत देखकर सहम गए और इस दरिंदगी के बाद अपनी पीड़ा बताने के लिए उसके पास सिर्फ दो शब्दों का ही सहारा है और वो है माँ और पा, और वो इससे ज़्यादा बोल नहीं पाती। और अलवर में पुलिस कई सीसीटीवी फुटेज भी खंगाल चुकी है, लेकिन आरोपियों तक पहुंचने में कामयाबी नहीं मिली। और अब उसे इंतजार है कि लड़की का इलाज हो जाए तो उसके इशारों से बदमाशों का हुलिया जानने की कोशिश की जाएगी। और पीड़ित के माता-पिता भी जयपुर में और उनके इशारों को वो थोड़ा अच्छे से समझ सकेंगी और उन्हीं की मदद से पुलिस जानकारी लेने की कोशिश करेगी। और रेप के दौरान दरिंदों ने लड़की के प्राइवेट पार्ट में धारदार हथियार से गहरा घाव भी कर दिया और करीब 5 डॉक्टरों ने ऑपरेशन कर बच्ची की जान बचाई। और पहले अलवर और फिर जयपुर में कई यूनिट खून चढ़ाया गया। और पीड़ित के माता-पिता पेशे से मजदूर हैं और उनकी एक बेटी और एक बेटा और है। और गांव वालों ने बताया कि पीड़ित मंगलवार दोपहर करीब 12 बजे खेत के कच्चे रास्ते से होती हुई सड़क किनारे पहुंची थी और उसके बाद उसे किसी ने नहीं देखा। और इसके बाद 11 जनवरी की रात को गैंगरेप की जानकारी मिली और लड़की को अलवर में तिजारा फाटक पुलिस पर फेंका गया था और वो वहां एक घंटे तक तड़पती रही और वो कुछ भी बता नहीं पा रही थी और हालत गंभीर होने पर उसे जयपुर रेफर किया गया। और जेके लोन अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर अरविंद शुक्ला ने बताया कि बच्ची के अंदरूनी हिस्से में काफ़ी गहरे घाव हैं और उसका रेक्टम अपनी जगह से खिसक गया और उसे जब अस्पताल लाया गया तो काफ़ी ब्लीडिंग भी हो रही थी।
कोटा नगर निगम की टीम चाइनीज मांझे के खिलाफ कार्रवाई करने गई तो दुकानदारों ने टीम के ऊपर पथराव कर दिया और वहीं गनीमत किसी कर्मचारी को चोटें नहीं आई, लेकिन निगम की जीप के कांच टूट गए और कोटा उत्तर नगर निगम की टीम पर यह हमला हुआ है। और एक दिन पहले ही कोटा दक्षिण के अतिरिक्त आयुक्त अंबालाल मीणा ने कार्रवाई नहीं करने के पीछे यही कारण बताते हुए कहा था कि जब भी टीम ने कार्रवाई करने जाती है तो लोग हंगामा कर देते हैं और मारपीट करने लग जाते हैं। दरअसल मकर संक्रांति पर शहर में बड़े स्तर पर चाइनीज मांझा बिकता है और कोटा में नगर निगम दक्षिण की टीमों ने तो अभी तक एक बार भी चेकिंग और कार्रवाई नहीं की। और वहीं कोटा नगर निगम उत्तर की टीम बोरखेड़ा इलाकों में कार्रवाई करने गई तो लोगों ने पत्थरबाजी कर दी और टीम ने यहां कई दुकानों में निरीक्षण कर दो से तीन दुकानों से चाइनीज मांझे के रोल जब्त किए और इसी दौरान कुछ दुकानदारों ने मिलकर टीम के ऊपर पत्थर फेंकना शुरू कर दिया और ऐसे में टीम में भगदड़ मच गई और उधर नगर निगम की जीप के कांच भी टूट गए थे। और इस मामले में निगम के अधिकारियों का कहना है कि टीम के साथ इस तरह की घटना हुई है तो ऐसा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और वहीं अधिकारियों को तो घटना की जानकारी ही मीडिया से लगी। हालांकि टीम में शामिल कर्मचारियों का कहना है कि उन्होंने अधिकारियों को इस संबंध में जानकारी दे दी थी। हालांकि अभी तक रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई है। और राजस्थान में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है और एक दिन में संक्रमितों की संख्या 9000 तक पहुंच चुकी है और इसके बावजूद पक्ष और विपक्ष के जनप्रतिनिधि लगातार गाइडलाइन तोड़कर खुद के साथ लोगों की जिंदगी भी खतरे में अब डालने लगे हैं और भीड़ जुटाने पर प्रतिबंध है। राज्य में कोई चुनाव भी नहीं होने और इसके बावजूद कई जनप्रतिनिधि शक्ति प्रदर्शन के लिए आयोजनों में नियम से ज्यादा भीड़ जुटाकर सोशल डिस्टेंसिंग के नियम भी तोड़ रहे हैं और गाइडलाइन पालना कराने की जिम्मेदारी जिन पर है, सब कुछ उनके सामने हो रहा है, लेकिन नेताओं पर कार्रवाई करने की हिम्मत उनमें भी नहीं है। और कोरोना के बढ़ते खतरे के बीच लापरवाही बरतने वाले नेताओं में सरकार के मंत्री प्रताप सिंह, ममता भूपेश, मोहम्मद अर्जुन बामनिया, सुखराम बिश्नोई, महेश जोशी, हेमाराम चौधरी के साथ ही नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया, केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी और बीजेपी के कई नेता शामिल हैं। और वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा भी पीछे नहीं है। लगातार बढ़ते संक्रमण के बावजूद नेताजी ने ना तो चेहरे पर मास्क लगा रहे हैं और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग की पालना कर रहे हैं। और कोरोना के बढ़ते खतरे के बीच लापरवाही बरतने वाले नेताओं में सरकार के मंत्री प्रताप सिंह ममता भूपेश, शाले मोहम्मद, अर्जुन बामनिया, सुखराम बिश्नोई, महेश जोशी, हेमाराम चौधरी के साथ ही नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया और केंद्रीय मंत्री भी शामिल है। और इसके अलावा आपको बता दें कि लगातार कांग्रेस भी अब इस कोरोना गाइडलाइन की उल्लंघना कर रही है। जिले के बैजूपाड़ा में किसान सम्मान समारोह को के आयोजकों के खिलाफ प्रशासन द्वारा एफआईआर दर्ज कराने पर सियासत गर्मा गई है और संयुक्त किसान मोर्चा के संयोजक योगेंद्र यादव ने ट्वीट कर राज्य सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया। वहीं जिले के एक मंत्री और विधायक की फोटो शेयर करते हुए निशाना भी साधा, जिनमें मंत्री विधायक के कार्यक्रमों में बड़ी तादाद में लोग बिना मास्क के कोविड गाइडलाइन का धज्जियाँ उड़ाते नजर आ रहे हैं। और एफआईआर दर्ज करने के खिलाफ किसान संगठन से जुड़े कार्यकर्ताओं में भी आक्रोश है, जो कि सोशल मीडिया के जरिए राज्य सरकार और स्थानीय जनप्रतिनिधियों को आगामी चुनावों में सबक सिखाने की बात कर रहे हैं। और इसके साथ ही सम्मेलन में शामिल हुए लोगों में भी सरकार के खिलाफ प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है। और वहीं किसान सम्मेलन के आयोजन बनवारी लाल सांथा ने ट्वीट कर लिखा, महवा के नेताओं ने एक होकर प्रशासन पर दबाव बनाकर किसान आंदोलन के योद्धाओं के सम्मान समारोह को लेकर किसानों के खिलाफ मुकदमा करवाया और उसे किसान याद रखेगा। और इसके अलावा आपको बता दें कि बनवारी लाल मीणा के खिलाफ बैजूपाड़ा तहसीलदार राकेश मीणा ने महुआ पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज कराई है, जिसमें बिना अनुमति भीड़ जुटाकर कोविड गाइडलाइन का उल्लंघन करने की शिकायत दर्ज की गई और जिस पर पुलिस ने महामारी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। देश भर के स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में अजमेर ने अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए 100 स्मार्ट सिटीज की प्रतिस्पर्धा में टॉप 10 में जगह बनाई है और अजमेर स्मार्ट सिटी ने 15वें स्थान से छलांग लगाते हुए 8वां स्थान प्राप्त किया है और राजस्थान का कोटा शहर 7वें स्थान पर है। और अजमेर स्मार्ट सिटी लिमिटेड सितंबर 2016 से लेकर अब तक रैंकिंग में अपने उच्चतम शिखर पर है और समय पर प्रोजेक्ट की निविदाएँ जारी करना, समय पर प्रोजेक्ट को पूरा करना और केंद्र राज्य के अतिरिक्त निकायों से जारी राशि का तय समय सीमा में उपयोग करना रैंकिंग में सुधार के प्रमुख कारण रहे हैं। और शहरी विकास मंत्रालय भारत सरकार ने रैंकिंग के मापदंडों में इस बार बदलाव किया और 100 अंकों के साथ-साथ इस बार 40 अंकों के रिवॉर्ड्स के साथ जोड़ा गया और इन 40 अंकों में प्रोजेक्ट्स के वर्क ऑर्डर जारी करने के साथ ही 3 महीने के औसतन खर्च को भी शामिल किया गया और इस रिवॉर्ड में अजमेर स्मार्ट सिटी को 30 अंक मिले और इस स्थान पर पहुँचने के लिए मुख्य योगदान अजमेर की दोनों स्थानीय निकायों को है।
नगर निगम और अजमेर विकास प्राधिकरण ने अजमेर स्मार्ट सिटी को अपने अंशदान राशि के तहत 130 करोड़ रुपए दे दिए हैं और जिसमें अजमेर विकास प्राधिकरण ने 80 करोड़ और नगर निगम के 50 करोड़ रुपए शामिल हैं। आठवीं कक्षा में पढ़ने वाली नाबालिग हाथ जोड़ती रही, गिड़गिड़ाती रही और चूड़ी कारोबारी युवक रेप करता रहा। डेढ़ साल तक जबरदस्ती होने के बाद आखिरकार लड़की ने हिम्मत जुटाई और उसने युवक को रोका तो उसने उसकी अश्लील तस्वीरें और वीडियो वायरल कर दी और पाली के कोतवाली थाने में लड़की की मां ने युवक के खिलाफ रेप का मामला दर्ज करवाया है और उसकी गिरफ्तारी भी हो गई है। और पुलिस उप अधीक्षक गौतम जैन ने बताया कि कोतवाली थाना क्षेत्र में रहने वाली 15 साल की नाबालिग के घर सिंधी कॉलोनी निवासी 23 साल के कल्पेश शर्मा का आना जाना था और कल्पेश का चूड़ी सप्लाई का कारोबार है और वो लड़की के लिए कभी चॉकलेट तो कभी गिफ्ट नाबालिग ले लाने लगा और धीरे धीरे उसे प्रेम जाल में फंसा लिया और मौका देखकर एक बार कल्पेश ने नाबालिग से रेप किया और उसके अश्लील फोटो और वीडियो भी बना ली और नाबालिग को डरा धमकाकर किसी को कुछ भी बताने पर वीडियो वायरल करने और सोशल मीडिया पर वायरल करने की धमकी दी गई और इस डर से नाबालिग ने किसी को भी आप बीती नहीं बताई और नाबालिग को अश्लील फोटो वीडियो का डर दिखाकर कल्पेश ने डेढ़ साल में कई बार रेप जैसी घिनौनी हरकतों को अंजाम दिया और कभी पीड़िता के घर पर तो कभी होटल बुला लेता था और नाबालिग उसके सामने कई बार रोई, हाथ जोड़े, लेकिन उसे तरस नहीं आया और बार बार रेप से तंग आकर एक दिन नाबालिग लड़की ने कल्पेश के साथ जाने से इनकार कर दिया और उसका फोन भी रिसीव करना बंद कर दिया था और इससे नाराज होकर कल्पेश ने नाबालिग के फोटो सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिए और ये बात नाबालिग के घर तक पहुंची और उसने सारी कहानी मां को बताई और मां ने कोतवाली थाने में कल्पेश के खिलाफ रिपोर्ट भी दी और कल्पेश दूसरे राज्यों में प्लास्टिक की चूड़ी सप्लाई करने का कारोबार करता है। जिला प्रशासन द्वारा आस्था धाम मेहंदीपुर बालाजी मंदिर के पट बंद कराने से श्रद्धालुओं और व्यापारियों में आक्रोश है और व्यापारियों ने बुधवार को मंदिर के पास इकट्ठा होकर नारेबाजी करते हुए विरोध जताया और इनका कहना है कि मेहंदीपुर बालाजी मंदिर की वजह से आसपास के लोगों की आजीविका का एकमात्र स्रोत है और अधिकांश लोगों का व्यवसाय मंदिर से जुड़ा है।
और ऐसे में मेहंदीपुर बालाजी मंदिर बंद होने से उनके सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो जाएगा। और ऐसे में बालाजी कस्बे के व्यापारियों ने विरोध भी जताया और मंदिर खोलने की मांग की गई। और इस दौरान लोगों ने जिला प्रशासन के खिलाफ नारे भी लगाए और सरकार से हस्तक्षेप कर मंदिर खुलवाने की मांग की गई। और वहीं आपको बता दें कि कोरोना के नए वेरिएंट पर नियंत्रण और सरकार की कोरोना गाइडलाइन की पालना का हवाला देकर जिला प्रशासन ने बालाजी मंदिर के कपाट श्रद्धालुओं के लिए बंद कर दर्शन पर अनिश्चित काल के लिए रोक लगा दी थी। और इसे लेकर बालाजी कस्बे में मौजूद श्रद्धालु, व्यापारियों, गेस्ट हाउस, होटल संचालक, प्रसाद बेचने वाले दुकानदार, रेस्टोरेंट्स, थड़ी ठेला, फूल माला बेचने वालों ने प्रशासन के मंदिर बंद कराने के निर्णय का विरोध शुरू कर दिया।